किसान आंदोलन को लेकर किसानों की बयानबाजी का असर ग्रांड जीरो पर किस कदर हो रहा है इसकी गवाही ये तस्वीरें दे रही है जब से किसान नेता राकेश टिकैत में सरकार को चेतावनी दी है कि अगर सरकार ने खानून वापस नहीं लिये तो किसान अपनी फसल को सरकार को नहीं बेचेंगे बता दें कि उनके बयान के बाद तीनों करशी कानूनों को रद करवाने का मामला तूल पकड़ते जा रहा है अब हरियना पंजाब में किसानों ने अपनी फसलों पर ट्रॉरेक्टर चला कर नश्ट करना शुरू कर दिया है किसानों का साफ तोर पर कहना है कि सिर्फ अपनी परिवार के खाने के लिए ही अंड रखेंगे उसके अलावा गेहूं का एक दाना भी नहीं बचाएंगे किसान नेता राकेश टिकेट ने बयान दिया कि फसल को किसान आग लगा देंगे जिसके बाद किसानों ने अपनी फसल को नश्ट करना शुरू कर दिया है जिसके चिंगारी अब नर्वाना में भी पहुच चुकी है नर्वाना के धरोदी गाउं के किसान पवन ने भी अपने पांच एकड की फसल में ट्रेक्टर चला कर नश्ट कर दिया और कहा कि सिर्फ अपने खाने वह पश्यों के चारे के लिए रखेंगे बाकी सब पर धीरे धीरे ट्रेक्टर चला देंगे जब सरकार किसानों की सुधी नहीं ले रही इसी के तहट दिल्ली किसान धरने से लोटे गाउं कैलरम के किसान वीरेंदर उर्फ भिंडा ने जो की दो एकड की खेती करते हैं उन्होंने अपनी डेड़ एकड फसल को प्रेक्टर से नश्ट कर दिया और आधा एकड जमीन बचा ली जब इस किसान से बात की गई तो उसने कहा कि किसान आंदोलन को करिद तीन महीने होने जा रही हैं वो भी दो महीने से लगातार दिल्ली धरने पर बैठे हैं पर सरकार किसान की नहीं सुन रही जिसके चलते उन्होंने किसान निता राकेश टिकैत के बयान के मताबिक उन्होंने डेड़ एकड फसल नश्ट कर आधा एकड खाने के लिए बचा ली है पंजाब केसरी टीवी के लिए नर्वाना से गुल्चन चावला की रिपोट